Hello friends, welcome to my channel lawbites 906। आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कपिलो, kapila Hingorani versus State of Bihar 2003 का ये केस है, जो कि company law के रिगार्डिंग है। इस केस में क्या होता है, बिहार जो गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट ओन्ड कंपनियां होती हैं पी एस यूज, उनके वर्कर्स को बिहार गवर्नमेंट सैलरी नहीं दे पाती है ड्यू टू फाइनेंशियल क्राइसिस। और ये प्रॉब्लम इतनी एक्सकलेट हो जाती है कि जो लोग हैं वो भूख से मर रहे थे क्योंकि उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं थे और वो डेली वेज अर्नर्स थे। और इन सिचुएशंस के बीच में एक जो पर्सन है चंदन भट्टाचार्य, वो अपने आप को आग लगा लेते हैं, सुसाइड कमिट कर लेते हैं। इस पे जो कि kapila Hingorani है वो Supreme Court की बहुत ही रिनाउंड एडवोकेट हैं, वो क्या करती हैं, रिट पिटीशन फाइल करती हैं Supreme Court के अंदर। लीगल इशू क्या अराइज होता है, एक लीगल इशू ये अराइज होता है कि non payment of salaries. This raise the question about the state responsibility and liabilities in such situation, particularly when employees were facing severe financial hardship. दूसरा क्वेश्चन ये अराइज होता है, लीगल क्वेश्चन ये अराइज होता है, वॉयलेशन ऑफ fundamental rights हो रहा है कि right to life, right to life include right to dignified life and right against exploitation under article 23, क्योंकि काम तो करवा लिया गया है लेकिन उसके पैसे दिए नहीं गए हैं, सैलरी दी नहीं गई है। The issue was whether the non-payment of salary lead to starvation, death and suicide among employees constitutes a violation of these fundamental rights. Third issue क्या arise होता है, could the corporate veil be lifted in situations where the state, while anticipating corporations to offer decent livelihood, cannot remain indifferent to its citizens' plight? किस जो स्टेट ने एक कंपनी बनाई है, पब्लिक सेक्टर कंपनी बनाई है, ये सोच के बनाई कि इससे लोगों को जन-, अ, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और जिससे इकोनॉमी में बूम आएगा। और क्या ऐसी सिचुएशंस में जब अ, जो गवर्नमेंट पीएसयू है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल नहीं कर पा रही है, ऐसी केस, केस में कॉर्पोरेट विल को हटा करके स्टेट को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है कि नहीं ठहराया जा सकता है। And corporate personalities contradicting justice, public interest and human rights.
उस केस में जब कॉरपोरेशन कोई इन चीज़ों को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, वो जस्टिस के कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, पब्लिक इंटरेस्ट को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है या फिर ह्यूमन rights का वॉयलेशन हो रहा है, तो उस केस में क्या कॉरपोरेशन की जो कॉरपोरेट व्हील है उसको हटा करके जो रियल पर्सनस, नेचुरल पर्सनस उसके पीछे हैं उनको रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है या नहीं ठहराया जा सकता, ये एक लीगल इशू अराइज होता है। कोर्ट इस चीज़ को रिकग्नाइज करती है कि जो नॉन पेमेंट ऑफ सैलरीज है गवर्नमेंट ओन पी एस यूज की वजह से, उस वजह से लोगों को बहुत ही फाइनेंशियल हार्डशिप्स का सामना करना पड़ रहा है, स्टारवेशंस का सामना पड़ रहा है, और यही एक रीज़न है कि लोग जो है वो सुसाइड करने तक के लिए मजबूर हो गए हैं। और कोर्ट जो कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से जो आर्टिकल 21 है उसको भी डिस्कस करते हुए कहते हैं कि जो लाइफ है under article 21 include not just existence, mere existence ही सिर्फ लाइफ नहीं है, but also livelihood and aspects contributing to a dignified life. Mere existence is not the right given in under Article 21. Right to life के अंदर डिग्निफाइड लाइफ का भी राइट आता है। और जब स्टेट ये कंटेंशन रखती है कि स्टेट ये एक्सेप्ट कर लेती है इस फैक्ट को कि हाँ वो सैलरीज नहीं दे पाए हैं और जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स इतने बढ़ गई हैं, लेकिन स्टेट ये भी रखती है अपना एफिडेविट के अंदर कि हम सैलरी इसलिए नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि ये पहले से ही पी एस यू जो है वो फाइनेंशियल लॉसेस को फेस कर रही हैं, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है इनके पास। इस पे कोर्ट एम्फेसाइज करते हुए कहते हैं कि states obligation extend beyond financial considerations to protect citizens fundamental rights and wellbeings. And regarding concept of piercing the corporate veil, court ये कहता है कि इस डॉक्ट्रिन की एप्लीकेबिलिटी तब आती है जब जो कॉरपोरेशन है वो कन्फ्लिक्ट कर रही है किसके साथ में, जस्टिस के साथ में, वर्कर्स के इंटरेस्ट के साथ में, पब्लिक इंटरेस्ट के साथ में और रिवेन्यू के साथ में। तो उस केस में कोर्ट क्या कर सकता है, पियर कर सकता है कॉरपोरेट व्हील को और जो रियल पर्सनस हैं उनको एक्सपोज कर सकता है। और ये भी कहता है कि स्टेट इस का, इस चीज़ का बहाना नहीं ले सकते कि उनके पास फाइनेंसेस नहीं है, और स्टेट इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते कि इस वजह से सिटीजन्स को कितनी हार्डशिप, फाइनेंशियल हार्डशिप्स का सामना करना पड़ रहा है। And court affirms that the state had a constitutional responsibility to uphold the fundamental rights even in financial challenging circumstances, emphasizing its broader societal obligation.
आई होप आपको ये केस लॉ जरूर समझ में आया होगा। इसकी वीडियो आप मेरे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हो। telegram channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Also you can search my Telegram by name lawbites underscore nine zero six. Thank you so much.